Hello friends, Gyan- Videos में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण फल चीकू के बारे में जानकारी देना चाहती हूँ। दोस्तों, जो भी चीकू को अपनी डेली डाइट में शामिल करना चाहते हैं उन्हें इस बात की बिल्कुल भी जानकारी नहीं होती कि चीकू को कब, कैसे और कितनी मात्रा में खाना चाहिए, जिसकी वजह से उन्हें कभी भी पूरी तरह से लाभ नहीं मिल पाता। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको पूरी जानकारी दूंगी कि चीकू हमें किस वक्त खाना चाहिए और कब नहीं खाना चाहिए, चीकू खाने का सही तरीका क्या है, एक दिन में कितने चीकू हमें खाने चाहिए, चीकू का सेवन किन लोगों को नहीं करना चाहिए और साथ ही साथ मैं चीकू खाने के जबरदस्त फायदे आपसे शेयर करूंगी। इसके लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। पर इससे पहले मेरे चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें और इस बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आप हमारे Videos को सबसे पहले देख पाएं। दोस्तों, चीकू एक सुपर फूड की श्रेणी में आता है। यह स्वाद में मीठा और रसीला फल होता है। इसके अलावा चीकू की तासीर ठंडी होती है और ये वात और पित्त दोनों दोषों को संतुलित रखता है। चीकू का सेवन करना हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होता है क्योंकि चीकू में fibre, vitamin A, vitamin E और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके साथ साथ इसमें protein, iron, zinc, calcium, magnesium, phosphorus, potassium और अन्य एंटीऑक्सीडेंट्स भी अच्छी मात्रा में होते हैं। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि चीकू का सेवन करने का सही समय क्या है, किस वक्त यानी सुबह, दोपहर या रात के वक्त हमें चीकू का सेवन करना चाहिए। चीकू अगर आप सुबह के वक्त खाएं तो बहुत ही गुणकारी है, आपके पेट के लिए, शरीर के लिए, पाचन शक्ति बढ़ाने के लिए बहुत लाभकारी है। यदि आप इसका सेवन सुबह खाली पेट करते हैं तो ये और भी ज्यादा फायदेमंद होगा आपके शरीर के लिए। और अगर आप सुबह के वक्त चीकू का सेवन नहीं करना चाहते तो आप चीकू का सेवन दोपहर का भोजन करने के एक घंटे पहले या भोजन के एक घंटे बाद भी कर सकते हैं, पर रात के वक्त चीकू का सेवन न करें तो अच्छा है। इसके अलावा चीकू का सेवन भोजन के साथ या भोजन करने के तुरंत बाद नहीं करना चाहिए। और अगर आप चाय कॉफी का सेवन करते हैं तो कभी भी चीकू का सेवन चाय कॉफी के साथ में या तुरंत बाद भूल कर भी नहीं करना चाहिए, इससे आपके शरीर को नुकसान हो सकता है। ये तो हमने आपको बताया कि चीकू खाने का सही समय क्या है। अब हम जानेंगे कि चीकू खाने का सही तरीका क्या है, इसे किस तरह हमें खाना चाहिए। चीकू खाने का सबसे सही तरीका है आप चीकू को तोड़कर उसके अंदर का बीज निकाल लें और फिर चीकू का सेवन करें। वैसे तो चीकू का सेवन छिलके सहित करना फायदेमंद होता है, पर अगर आप इसका छिलका नहीं खा सकते तो चीकू के छिलके की सतह के गुदे को कुरेद के जरूर खाएं। जिन लोगों को डायबिटीज हो या चीकू खाना पसंद ना हो उन लोगों को चीकू के छिलके के अंदर की सतह को चम्मच से कुरेद के दे दीजिए। उसमें इतना फाइबर, पोटेशियम, आयरन और विटामिन सी मिल जाएगा जो शायद चीकू के गुदे में भी ना हो। ये आपके शरीर के लिए बहुत ही गुणकारी है। इसके अलावा आप चीकू का सेवन और भी कई तरीकों से कर सकते हैं। आप चीकू को फ्रूट चाट में ऐड कर इसका सेवन कर सकते हैं। आप चीकू का सेवन हलवे के रूप में कर सकते हैं या फिर चीकू की आइसक्रीम बनाकर खा सकते हैं। पर एक बात का ध्यान दें दोस्तों, चीकू हमेशा पका हुआ ही खाना चाहिए क्योंकि कच्चा चीकू खाने से गले में खुजली, पेट में दर्द या मुंह में अल्सर की समस्या हो सकती है। और जिन लोगों को वजन बढ़ाना हो वे चीकू को दूध के साथ यानी मिल्कशेक बनाकर पिएं, इससे वजन बढ़ने में मदद मिलेगी। आइए अब हम जानते हैं दिन भर में हमें कितने चीकू खाने चाहिए। वैसे तो एक हेल्दी पर्सन रोजाना दो से तीन छोटे चीकू या एक से दो मीडियम साइज के चीकू का सेवन कर सकता है, पर हर किसी के शरीर की तासीर अलग होती है, हर किसी को अपने शरीर के अकॉर्डिंग कार्ब्स की जरूरत होती है। जो लोग वेट गेन करना चाहते हो या जो लोग वर्कआउट करते हैं या जिम जाते हैं, उन्हें यूजुअली चार से पांच छोटे चीकू खाने की सलाह दी जाती है। पर ध्यान रखिएगा, ये डिपेंड करता है जितने कार्ब्स की जरूरत हो आपके शरीर को, उसके हिसाब से आप चीकू खाएं। चलिए अब हम बात करते हैं चीकू का सेवन किन लोगों को नहीं करना चाहिए। अगर आपको डायबिटीज की समस्या हो तो चीकू का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें, क्योंकि इसके सेवन से शरीर में शुगर का लेवल बढ़ सकता है। और जिन लोगों को चीकू से एलर्जी हो उन्हें चीकू नहीं खाना चाहिए। जी हाँ, चीकू में टेनिन और लेटेक्स जैसे केमिकल्स होते हैं जो एलर्जी को ट्रिगर कर सकते हैं। रोजाना चीकू का सेवन करने से क्या-क्या अनोखे फायदे होते हैं, आइए जानते हैं। जिन्हें पेट की समस्या रहती हो उन्हें चीकू जरूर खाना चाहिए, क्योंकि इसमें फाइबर की मात्रा भरपूर होती है जिससे पाचन शक्ति मजबूत होती है। इसके अलावा चीकू का सेवन करने से कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की समस्या भी दूर होती है। अगर आप पतले दुबले हो यानी आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हो तो आपको रोजाना चीकू खाना चाहिए। ये वजन बढ़ाने में बहुत ही सहायक है। रोजाना चीकू का सेवन करने से शरीर की थकान दूर हो जाती है, क्योंकि ये कार्बोहाइड्रेट का बहुत अच्छा सोर्स है और इसमें नेचुरल शुगर होती है, इसलिए चीकू का सेवन करने से शरीर में तुरंत एनर्जी आ जाती है। इसके अलावा जिन लोगों को हड्डियों में दर्द की शिकायत रहती हो उन्हें चीकू जरूर खाना चाहिए, क्योंकि चीकू में कैल्शियम और आयरन की मात्रा अच्छी होती है, इसलिए नियमित रूप से चीकू खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। चीकू खाने से स्किन टाइट और चमकदार बनी रहती है, क्योंकि चीकू में विटामिन सी और विटामिन ई अच्छी मात्रा में होता है जो त्वचा को सेहतमंद बनाए रखता है। इसके साथ साथ चीकू में विटामिन ए होता है जो आंखों के लिए फायदेमंद होता है। पर दोस्तों, कोई भी चीज का सेवन अगर हम जरूरत से अधिक मात्रा में करते हैं तो वो हमें फायदे की जगह नुकसान भी कर सकती है। जी हाँ, चीकू में फाइबर की मात्रा बहुत अच्छी होती है, तो जरूरत से ज्यादा चीकू खाने से ब्लोटिंग, डायरिया, एसिडिटी और पेट में दर्द जैसी समस्याएं हो सकती हैं। एक और बात का हमेशा ध्यान दें दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, चीकू की तासीर ठंडी होती है, इसलिए भूल कर भी कभी भी चीकू खाने के बाद पानी न पिए, नहीं तो इससे आपको सर्दी खांसी जैसी समस्याएं हो सकती हैं। इस वीडियो को और भी लोगों के साथ शेयर करें ताकि वे भी चीकू खाने का भरपूर लाभ उठा सकें। बाय फ्रेंड्स, जल्दी मिलते हैं नए Videos के साथ।